Friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. आप सबकी ज़िंदगियाँ इन फूलों की तरह हंसती मुस्कुराती रहें, यही दुआ करते हैं। और इस प्लांट को देखिए, इस प्लांटर को देखिए, मैंने इसको कैसे तैयार किया था और ये अभी भी इतनी अच्छी सी हालत में है, तीन दिन हो चुके हैं इसको लगाए हुए। तो आइए फ्रेंड्स, हम आपके साथ यही शेयर करने वाले हैं कि किस तरह से प्लांट को रिपोर्ट करना चाहिए कि वो ठीक ही रहे, शौक में ना जाए और हेल्दी बना रहे। गार्डनिंग की अगर शुरुआत करना चाहते हैं तो तीन चीज़ें आ जाना चाहिए। एक तो फ्री के प्लांटर्स अरेंज करना, दूसरा घर पर ही खाद बनाना, तीसरा कटिंग या बीज से पौधे तैयार करना। पहला स्टेप तो यही है कि मैंने प्लांटर ऐसे रेडी किया है और आपके साथ शेयर भी किया हुआ है। घर के ही किसी केन डब्बे से आपको थोड़ा सा पेंट वगैरह कर लेने के बाद उसको अच्छा सा लुक देना है ताकि प्लांटर्स हमारा खूबसूरत लगे। और ये देखिए थोड़ा सा पेंट जो बूंद बूंद गिर गया था उसको भी यूज़ कर लेते हैं और ये उसको भी अच्छा सा लुक दे देते हैं। फ़र्श है ये, इस पर अगर थोड़ी सी डिज़ाइन होगी तो ये भी अच्छा ही लगेगा। तो बस मैंने थोड़ी सी डिज़ाइन बिना किसी ख़र्च के क्रिएट की है और प्लांटर भी बिना किसी ख़र्च के ही है। इस डब्बे को भी मैं थोड़ा सा सही कर लेती हूँ, स्टैंड के तौर पर काम करेगा। वैसे तो मैं इसको भी यूज़ करने वाली हूँ, रीयूज़ करने वाली हूँ, वो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। अभी तो कंटेनर को इसके ऊपर रखेंगे। ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में मैंने इसकी प्लांटर की मेकिंग आपके साथ शेयर की हुई थी, वो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता, इसीलिए रिपोर्टिंग और इसकी पेंटिंग आज हम आपके साथ शेयर कर रहे थे। प्लास्टिक का कंटेनर है इसलिए ड्रेनेज होल काफ़ी क्लियर करने पड़ते हैं, ज़्यादा बनाने पड़ते हैं। और मैंने इस पर चारकोल के टुकड़े रखे हैं, कोयले के टुकड़े हैं। ये पानी को रुकने भी नहीं देते हैं, साथ में सोख करके भी रखते हैं। कोयला पानी को सोख लेता है। उसके बाद आपके पास जो भी सूखे पत्ते, टहनियाँ, टूटे हुए पौधे, उन सबको भर दीजिए। किचन से जो भी कोई वेस्ट आप लेकर आए हों उसको भी इसके अंदर भर दीजिए। इस मिट्टी में कंपोस्ट है, एक परसेंट, एक परसेंट Soil है और एक परसेंट ही इसमें मैंने रेत मिलाई हुई है। तो इसको कहते हैं वेल ड्रेन Soil, यानी कि पानी को जो रोक कर ना रखे, जमा ना होने दे, वो वेल ड्रेन Soil होती है। तो गमला और खाद दो स्टेप्स तो पूरे हो गए। तीसरा स्टेप यहाँ पर है, ये जो आप प्लांट देख रहे हैं ना, ये मैंने कटिंग से ग्रो किया हुआ है, फ्री का ही है, कहीं से कटिंग लेकर आए थे और इसको मैंने इस वेस्ट ग्रो बैग में ग्रो किया हुआ था।
और ये किसी ने प्रून करके कचरे में ही फेंकी हुई थी। प्लांट्स के लिए क्या-क्या नहीं करना पड़ता है। तो मैंने एक लंबी सी स्टिक के तीन टुकड़े करके ग्रो कर लिए थे। एक साल से लगा हुआ है, मैंने रिपोर्ट नहीं किया हुआ था। अब देखिए इसकी कंडीशन कितनी प्यारी सी है और तीनों कटिंग लगकर रेडी हो चुकी हैं। तो इसी में से हमने एक प्लांट को निकालना है और इस न्यू कंटेनर में शिफ्ट करना है। ये सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट है, Dracaena की ही एक वैरायटी है, ग्रीन वाली, वेरीगेटेड नहीं है। तीन प्लांट के लिए मैंने तीन पॉट ही लेने थे, इस वजह से मैं सिर्फ एक ही निकाल ली हूँ। और इसको मैं इस तरह से कट कर देती हूँ। जो रूट्स आसपास की होगी वो कट कर प्लांट के साथ आ जाएगी, डैमेज नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने एक प्लांट को अलग किया हुआ है बाकी दो से। एक साल होने में अभी एक दो महीने बाकी हैं और फिर भी इसमें इतनी ज़्यादा जड़ें नहीं बनी हैं। फिर भी काफ़ी सतर्कता रखते हुए इन जड़ों को ना टूटने दीजिए और स्ट्रेट इसको खड़ा कीजिए इस तरह से और फिर आसपास मिट्टी डाल दीजिए। जड़ें बिल्कुल भी डैमेज नहीं होना चाहिए, नहीं तो प्लांट आपका ख़राब हो सकता है। मिट्टी को अच्छे से टैप करने के बाद उसमें पानी भर दीजिए, इतना कि ड्रेनेज होल से आउट होने लगे। तो रिपोर्टिंग हमारी हो चुकी है, planter भी रेडी है और खाद भी इसमें धीरे-धीरे बनती रहेगी, आपको ज़्यादा देनी नहीं पड़ेगी। वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो इस इंफॉर्मेशन के लिए एक लाइक तो बनता ही है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।